बंदर और मगरमच्छ की कहानी पंचतंत्र की एक क्लासिक कहानी है, जो दंतकथाओं का एक प्राचीन भारतीय संग्रह है। यह कहानी का सारांश दिया गया है। बंदर और मगरमच्छ एक समय की बात है, एक चतुर बंदर नदी के किनारे आम के पेड़ पर रहता था। पेड़ पर स्वादिष्ट, रसीले आम लगे थे, जिनका बंदर हर दिन आनंद लेता था। एक दिन एक मगरमच्छ नदी के किनारे आया और आम के पेड़ को बड़ी लालसा से देखने लगा। मगरमच्छ की भूखी आँखें देखकर दयालु बंदर ने उसे कुछ आम दिए। मगरमच्छ ने आम खाए और उन्हें बहुत पसंद किए। तब से बंदर और मगरमच्छ दोस्त बन गए और मगरमच्छ आम का आनंद लेने के लिए हर दिन बंदर के पास जाता था। मगरमच्छ अपनी पत्नी के लिए कुछ आम घर ले गया। हालाँकि उसकी पत्नी को बंदर से ईर्ष्या होने लगी और उसने उससे छुटकारा पाने की योजना बनाई। उसने अपने पति से कहा कि यदि बंदर प्रतिदिन इतने मीठे आम खाएगा तो उसका हृदय और भी मीठा होगा। उसने जिद की कि मगरमच्छ उसके खाने के लिए बंदर का दिल ले आए। मगरमच्छ चौंक गया, लेकिन अपनी पत्नी के गुस्से के डर से अनिच्छा से सहमत हो गया। वह बंदर के पास गया और उसे अपनी पत्नी से मिलने के लिए नदी के उस पार अपनी पीठ पर बिठाकर चलने के लिए आमंत्रित किया। बंदर सहमत हो गया और मगरमच्छ की पीठ पर चढ़ गया। जब वे नदी के बीच में पहुँचे तो मगरमच्छ डूबने लगा। बंदर को कुछ गड़बड़ का एहसास हुआ और उसने मगरमच्छ से पूछा कि वह क्या कर रहा है। मगरमच्छ ने अपनी पत्नी की बंदर का दिल खाने की योजना कबूल कर ली। चतुर बंदर ने तुरंत एक योजना सोची। उसने शांति से मगरमच्छ से कहा, ओह प्यारे दोस्त, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? मैंने अपना दिल आम के पेड़ पर लटका दिया है। चलो वापस चलते हैं और मैं इसे तुम्हारे लिए ले आऊँगा। मूर्ख मगरमच्छ ने बंदर पर विश्वास कर लिया और वापस नदी किनारे तैर गया। जैसे ही वे किनारे पर पहुँचे, बंदर तेज़ी से मगरमच्छ की पीठ से कूद गया और नुकसान से सुरक्षित होकर बंदर ने मगरमच्छ को डांटते हुए कहा, अरे मूर्ख मगरमच्छ, तुम कैसे विश्वास कर सकते हो कि मैं अपना दिल पीछे छोड़ जाऊँगा? वापस जाओ और अपनी पत्नी से कहो कि वह कभी भी मेरा दिल नहीं लेगी। मगरमच्छ को अपनी गलती का एहसास हुआ और वह शर्मिंदा हुआ। वह खाली हाथ घर लौट आया और बंदर आम के पेड़ पर मज़े से रहने लगा। कहानी हमें कठिन परिस्थितियों पर काबू पाने में बुद्धि और बुद्धिमत्ता का महत्व सिखाती है। यह इस बात पर भी प्रकाश डालता है कि सच्ची मित्रता लालच या विश्वासघात से दूषित नहीं होनी चाहिए। Thanks for watching my subscriber. If you not subscribe, please subscribe my channel watching for next videos.